टीम अफगानिस्तान बहुत-बहुत मुबारिक हो PNG के एगेंस खेलते वे 95 रन्स पे उनको आउट किया और जबर्दस तरीके के साथ 15.1 आवर में इन्होंने रन्स चेस किया ऑल्दो के ओपनर्स गुर्बाज और इब्राहिम जद्रान कुछ बड़ा स्कोर कर नहीं सके लेक जिताया गुलबदीन की तो जितनी तारीफ की जाए कम है जो पोड़ी नाइन की उन्होंने नौक खेली फुल कॉन्फिडेंस दे यह माइंड सेट होता है किसी भी टीम का किसी भी बड़ी टीम का कि जब ओपनर आउट हो जाएं जब आपकी मिटल और पर रिस्पॉंसिबि के साथ खेलते हैं तो यह इस टीम को यह जब सूपर रेट क्वालिफाई तो यह कर गया है यह अपने ग्रूप में टॉप की टीम है जब यह सूपर रेट के मैच खेलेंगे इनका कॉन्फिडेंस लेवल और बढ़ा होगा क्योंकि यह अलड़ी न्यूजिलेंड जैसी बड राना असान काम नहीं होता थनकि यह मुझे तो यह सेमीज में जाते पर दिख रहे हैं साथ जेस तरह Branch स्वि Platz लेने में काम्याब हुए इस मैच में भी पहले मैच में पांच विकट ली थे इन्होंने चार धे ली और मैच में तीन विकले बारा विकेट्स होगी इस टॉर्नमेंट में फॉर्टी टू रन्स इन्होंने से दिये इलेवन पॉइंट टू आवर्स इन्होंने किये और क्या बेतरी निंग की जरनी जा रही है अभी तक वाल कम है अल्दों कि जब यह आई पेल खेलने के दो महीने यह बैंच में बैठे र लाइन हें तो मैं शक्त थेज बॉल भी हूँ तो कहते हैं मैने कोशीच कि मैं स्विंग मैं सीख सकूँ और क्यते है मेरी में सिंपल है और मैं इसी जो मैंने लिव्चाहएम आप मुझे काम भी आ रहा है ये तो काफी improvement आ रही हैं की skills में और फिर नवीन उल्हक को बहुत-बहुत मुबारक ओ फिफ्टी इंटरनेशनल विकेट ले ली उन्होंने T20 में ज्या जबर्दस बॉलर है नवीन भी नवीन भी बिलकुल भादरी के साथ बॉल करते हैं उनका उनका एक अपना body style है body language उनकी देखें आप कितनी strong है उनकी और जब बॉल करते हैं आज भी वह दो विकेट लेने में काम्याब हुए हर मैच में वह भी विकेट ले रहे हैं और breakthrough दिलाते हैं अपनी टीम को तो इनका confidence बहुत ऊपर जा चुका है अभी कि राशिद खान जो captain है वो तो जब जबता हैं सारे बहुत अच्छे हैं राशिद हर मैच में परफॉर्म करते हैं चाहे वो बॉल हो चाहे वो वैट हो उनका crucial role होता है राशिद का फिर captain भी हैं टीम को लीड कर रहे हैं और टीम उनकी अंदर कैप्टेंसी में खुश भी है जल है और एक होके खे रहे हैं सबसे इंपॉर्टन किसी भी टीम के लिए होता है कि वो एक होके खेले युनाइटेड होके खेले आप पॉजिटिव रिजल्ट्स लेके आते हैं वाकि आज इनकी टीम अफ़गानिस्तान की फिल्डिंग बहुत जबरदस्ती डारेक्ट त्रोस मारते रहे विकेट पे गुर्बाज ने जो कैचेस पकड़े वो ताबले तार गया और राशिद कान की टारेक्ट त्रो पे वो रन आउट हो गए तो पी एंजी की भी बोलिंग की तारिफ की जाए का कैमिया की बहुत अच्छी बॉलिंग थी बॉलर्स उनके भी कुछ बेतर है वनुआ की अच्छी बॉलिंग थी उन्होंने जो कैमिया ने जो बोल्ड क प्रिएंजी की भी बहुत जबर्दस है ऐसी टीम को भी एप्रिशेट करना चाहिए जो अपने एफर्ट लेकर आ रही है ऑल्दों के यह चोटी टीम्स है इतना एक्स्पिरियनस नहीं है उनका तो जबर्दस खेल रही है जो टीम भी एफर्ट उनकी दिखाई दे आपको ग्र प्रॉपर स्टेट स में करते हैं सामने और यह इस पर प्रॉपर काम करते एंपना और बहुत मैनद कर रहे हैं और यह बिलक्न कोQué मैच की बात करते हैं क्या जबर्दस परफॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फ पहली गेम अपनी ऑस्टेलिया से हारे फिर वो उनका मैच पारिष की वज़से टाय हुआ उनको एक पॉइंट मिला लेकिन इस गेम में उन्होंने मेक शूर किया ओमान का उनने 47 रंस पे आउट किया और 3.2 ओवर में उन्होंने चेस किया रिमेनिंग बॉल सी और इस से उनका जो नेट रंस एट टेबल पे वह बहुत इंप्रूफ हो गया थी पाफी उपर हो गया अब स्कॉट्लेंड का मैच औस्टेलिया के साथ है मुश्किल मैच है स्कॉट्लेंड के लिए अगर स्कॉट्लेंड नहीं जीत पाता या अगर जीत भी पाता है तो इनका जो रं रेट है वह बहुत सा परतस्त है टेपर पे बहुत इंप्रूफ हो गया 3.081 यह भी तीसे नंबर पे हैं सिर्फ एक गेम जीते में अब इनका न स्कॉट्लेंड हार जाती है और रं रेट का कंपारिजन किया जाता है तो इंगलेंड एक बहतर पोजिशन में इंगलेंड के बड़े जबर्दस चांसे सूपरेट में क्वालिफाइक करने के लिए बहुत स्ट्रॉंग इन्होंने कम बैक किया है टॉसीट के इन्होंने पहल और डिजर्व करते हैं यह बाकी इस वीडियो में अब तक इतना ही वीडियो कैसी लगी जरूर बताईएगा और मेरे कुछ दोस्तों ने इन्वॉक्स किये हैं कॉमेंट किये हैं कुछ सवालात और उनका मैं होफुली नेक्स वीडियो में जरूर नाम लेके आंसर करूँग तो बाकी अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा मेरी अगली वीडियो तक मैं फैसल कोगर साइनिंग आउट